Good morning class fourth. How are you all? I hope you all are fine. So class ये आपका हिंदी का पीरियड है। अपनी भाषा पथ की बुक निकालिए। सो क्लास अपनी बुक खोलिए और पेज नंबर थर्टीन पे आइए सभी और अपनी पेंसिल इरेजर भी निकाल लीजिए। तो क्लास आज हम क्या करेंगे? जल बचाओ पाठ का कुछ बुक वर्क करेंगे जो हमारा अभी बाकी रह गया है ओके? पर्यायवाची शब्द याद कीजिए और लिखिए। पर्यायवाची शब्द आप सभी को पता है ना किसे बोलते हैं हम? एक ही शब्द के बहुत सारे अर्थ होना, समानार्थी शब्दों को हम क्या बोलते हैं? पर्यायवाची शब्द बोलते हैं, ओके क्लास? तो यहाँ पे वही पर्यायवाची शब्द यहाँ पे दिए हुए हैं, उन्हीं को आपको यहाँ पे लिखना है। तो पहले याद करना है, फिर लिखना है। तो हम पहले लिख लेते हैं, उसके बाद आपको क्या करना होगा, इन्हें याद करना है, ओके? शेर शेर का पर्यायवाची शब्द क्या होता है, यहाँ से आपको ढूंढ के फिर लिखना होगा, ओके? तो एक तो होता है सिंह, मेरे साथ अपनी बुक में लिखिए, और एक और क्या दिया है यहाँ पे, केसरी। सिंह और केसरी किसको बोलते हैं हम? शेर को बोलते हैं। नेक्स्ट क्या दिया है? बादल। बादल को हम क्या बोलते हैं? एक तो घन दिया है यहाँ पे, और एक और क्या दिया है यहाँ पे, हमें ढूंढना है जलद। तो एक हम लिखेंगे जलद। नेक्स्ट है मीन। मीन हम किसको बोलते हैं? एक तो क्या दिया है यहाँ पे, मछली। किसको बोलते हैं हम? मछली। तो एक लिखेंगे हम मछली, और दूसरा मत्स्य। क्या लिखेंगे हम? मत्स्य। तो मीन, मछली और मत्स्य। नेक्स्ट है कानन। कानन किसको बोलते हैं हम? जंगल को। तो जंगल लिखेंगे। और एक और यहाँ पे दिया हुआ है ऑप्शंस में अटवी।
डन। नेक्स्ट है धरा। धरा हम किसको बोलते हैं? धरती को या फिर पृथ्वी को बोलते हैं। ओके, तो यहाँ पे क्या दिया हुआ है? धरती और पृथ्वी दोनों दिए हैं, तो हम यही दोनों यहाँ पे लिख देंगे। ओके, पृथ्वी और सॉरी पृथ्वी में आधा था आता है, पृथ्वी और धरती। यहाँ पे क्लास आधा था आएगा, प्री आधा था वी, पृथ्वी। नेक्स्ट है अब सरोवर। सरोवर हम किसको बोलते हैं? तालाब को बोलते हैं, हमने पढ़ा है ना। तो एक तो यहाँ पे क्या दिया है? तालाब दिया है, तो हम यहाँ पे लिख देंगे तालाब। और एक और हमें यहाँ पे ढूंढना है, यहाँ पे दिया है तड़ाग, पोखर और सरोवर। तो सरोवर और तालाब तो हमने लिख लिया ना, और क्या दिया है यहाँ पे? पोखर, तो पोखर भी हम यहाँ पे लिख देंगे। ओके क्लास, तो आपको ये लर्न भी करने हैं। Now come to next page. Question number two हम नहीं करेंगे, इसको कट कर दीजिए। ये प्रश्न तीन हम लाइव क्लास में कर चुके हैं, एक बार मैं इसको फिर से करवा देती हूँ, जिनकी मिस्टेक्स होंगी वो इसे करेक्ट कर लेंगे। ओके, गरम प्लस ई क्या बन जाएगा? गर्मी। नदी प्लस इया क्या बन जाएगा ये? नदियाँ। खेत प्लस ई क्या बन जाएगा ये? खेती। नेक्स्ट है परेशान प्लस ई क्या बन जाएगा ये? परेशानी। उपयोग प्लस ई उपयोगी। I hope आप सभी के करेक्ट होंगे, मिस्टेक नहीं होगी, बट एक बार फिर भी आप क्रॉस चेक कर लीजिए। चिंता प्लस इत ये क्या बन जाएगा? चिंतित। जंगल प्लस ई ये क्या बन जाएगा? जंगली। ऑल राइट, अब ये है प्रश्न चार, शब्द के दो दो अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए। ताड़ के दो अर्थ होते हैं, ठीक है। एक हमने अभी पाठ में पढ़ा, समझना, मैंने उनकी परेशानी को ताड़ लिया मतलब उनकी परेशानी को समझ लिया। और दूसरा होता है एक मारना पीटना भी ताड़ना का ही अर्थ होता है, ओके? मारना पीटना। अब क्लास, ये आपको होमवर्क में इनसे वाक्य खुद बनाने हैं, ओके? तभी आपको वाक्य बनाने आएँगे। अगला है पर। पर पर आप सभी को पता होगा ना, पर एक तो क्या होता है, पक्षी के पंख या फिर पर भी लिख सकते हैं हम। और हम बोलते हैं ना इस पर बैठ जाओ, तो किसी चीज़ के ऊपर, किसी वस्तु पर, ठीक है। पर एक तो पंख को बोलते हैं हम और किसी वस्तु पर, ठीक है। और जल, एक तो जलना हो गया, बोलते हैं ना वह चीज़ जल रही है। और दूसरा पानी, पानी को भी क्या बोलते हैं हम, जल बोलते हैं। तो आपको इन छह शब्दों का प्रयोग करके वाक्य बनाने हैं। This is your homework, write homework here. फिर हमने ये पाठ आधारित व्याकरण का प्रश्न एक कर लिया था, राइट। तो अब हम प्रश्न दो पे आएंगे। प्रश्न दो हम अभी करेंगे, ओके। उदाहरण के अनुसार शब्द के वर्णों को अलग अलग लिखिए। एक उदाहरण उन्होंने दिया हुआ है किसान, उसको उन्होंने अलग अलग करके लिखा हुआ है। तो इनको क्या बोलते हैं, वर्णों को अलग अलग करके लिखना, वर्ण विच्छेद करना, ठीक है। तो ऐसे ही हमें इन सबका वर्ण विच्छेद करना है। तो सहारा कैसे लिखेंगे इसको, स, सा के नीचे हलंत आएगा और अ, स, ह के नीचे हलंत और बड़ा आ, क्योंकि हा पे आ का डंडा है, स हा और रा के नीचे हलंत और बड़ा आ, सहारा। फिर है सुंदर। सुंदर को कैसे लिखेंगे, सबसे पहले स, स के नीचे हलंत, छोटा ऊ भी आएगा, ठीक है, और अंक की बिंदी भी आएगी, तो इसलिए अंग भी लिखेंगे हम। अंक की बिंदी है ना, तो ये क्या बन गया, सु। फिर the, the के नीचे हलंत और अ, और फिर र, रा के नीचे भी हलंत और अ, सुंदर।
फिर है तालाब। त, हलंत, बड़ा आ, ता, ल, हलंत, बड़ा आ, ला, ब, हलंत, अ, तालाब। नेक्स्ट है महीना। म, हलंत, अ, जिस पे कोई मात्रा नहीं होती उसके साथ हम क्या लगाते हैं? अ लगाते हैं। इसलिए मैं बार बार जिसके साथ मात्रा नहीं है वहाँ अ लगा रही हूँ। और जिस वर्ण के साथ मात्रा है उसके साथ हम वही स्वर लिखते हैं। जैसे कि मही तो हा पे बड़ी ई की मात्रा है तो हा के नीचे हलंत और बड़ी ई लिखेंगे हम। फिर न, ना पे आ का डंडा है तो ना के नीचे हलंत और बड़ा आ, महीना। ओके, नेक्स्ट है जंगल। जा, हलंत, फिर से क्या आ जाएगा यहाँ पे? अ, और इसी में हम अंग कर देंगे इसको। ओके, जंग, क्योंकि यहाँ पे स्पेस कम है तो हम इसी में क्या लिख देंगे इसको? जंग, और फिर ग, ग के नीचे हलंत और अ, और फिर ल, ल के नीचे हलंत और अ, जंगल। ऑल राइट क्लास, तो इसे क्या बोलते हैं हम? वर्ण विच्छेद, वर्णों को अलग अलग करके लिखना। और प्रश्न तीन भी हम लाइव क्लास में कर चुके हैं। ओके, तो आज हमारा बुक वर्क कंप्लीट हो गया है। आपको इस सभी को क्या करना है? लर्न भी करना है for your formatives. Okay class, so that's all for today's class. Bye bye, take care.